नमस्ते मैं कल खाना बना रही थी और चमज को बरतन के बाहर रखने के बजाए अंदर ही छोड़ दिया काम खतम करके जैसे ही चमज को छुआ उंगलिया जल गई अरे बाप बहुत गर्म रहा होगा और वो इतना गर्म हुआ कैसे मैं नहीं जानती ये मेरा पहला अनुबह हो था रुकिये एक प्रयोक करके देखते हैं कि वो चमजा इतना गर्म कैसे हो गया आप देखना चाहेंगी हाँ जलो देखते हैं चलिए देखते हैं इस प्रयोक के लिए हमें क्या क्या लगेगा एक स्टील की रूलर या फिर आरी वाली ब्लेड इन दोनों में से कोई भी एक अब हम देखेंगे कि प्रयोक कैसे करना है लकडी का टुकड़ा जिसमें रूलर या आरी लगी हुई है उसे ले आईए अब मूम बत्ती को जला कर मूम की कुछ बून दे रूलर या आरी पर गिरा दे और उन चार कीलों को मूम की इन बून्दों पर चिपका दे इस तरह से क्या आपने देखा लौकी गर्मी आरी से होती हुई गुजरी और एक एक कर सारी किलों को गिरा दिया। अब समझी कल खाना बनाते वक्त मेरे साथ भी यही हुआ था गर्मी चमचे से होती हुई उपर पहुँच गई सही कहा अब मैं समझी बिल्कुल ठीक अब आप भी इसे घर पर आजमा सकते हैं पर ध्यान रहें इस प्रयोग को बड़ों की देखरेक में ही करें सही कहा गुल लग